कहानी का नाम भालू और दो दोस्त। एक दिन दो मित्र जंगल में घूम रहे थे। चूँकि वे जानते थे कि जंगल खतरनाक हो सकता है, उन्होंने खतरे से बचने के लिए पास रहने का वादा किया। अचानक एक विशाल भालू उनके पास आया। दोनों दोस्तों में से एक तेजी से भागा और अपने दोस्त को छोड़कर तेजी से पास के एक पेड़ पर चढ़ गया। पीछे वाला दोस्त ऊपर चढ़ना नहीं जानता था, इसलिए उसने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया। वह मृत होने का नाटक कर वहीं लेटा रहा। भालू जमीन पर दोस्त के पास गया और उसे सूंघने की कोशिश की। भालू उसे मरा हुआ समझकर दूसरे रास्ते चला गया। दूसरे मित्र को पता था कि भालू मृत प्राणियों को नहीं छूते। पेड़ पर बैठा दोस्त नीचे आया और उसने अपने दोस्त से पूछा कि भालू ने उससे क्या कहा। दूसरे दोस्त ने कहा कि भालू ने उसे सलाह दी कि कभी भी नकली दोस्तों पर विश्वास मत करो। कहानी से सीख, अपने मित्र हमेशा सोच समझकर चुने। कहानी का नाम एक घमंडी मेंढक। पेड़ों से घिरे जंगल के बीच में एक तालाब था। बहुत सारे छोटे मेंढक वहां खुशी से रहते थे। वे वहां तालाब के अंदर बाहर उछल कूद कर मजे से खेलते थे। एक दिन कुछ मेंढक तालाब के किनारे खेल रहे थे। तभी अचानक एक प्यासा हाथी वहां पानी पीने आया। उसके बड़े पैर मेंढकों में से एक मेंढक आर्ची के बहुत करीब आ गए। अरे अरे, चले जाओ! मेंढक ने हाथी को भगाने के लिए समवेत स्वर में चिल्लाया, लेकिन हाथी करीब आ गया। एक छोटा मेंढक आर्ची के बड़े भाई को खोजने के लिए दौड़ा। उसका भाई मार्गी एक घमंडी मेंढक था। क्या बात है आ? मार्गी ने पूछा। छोटा मेंढक घबरा गया और उसने भयानक घटना बताई। वे कितने हैं? मार्गी ने गुस्से से पूछा। वहां सिर्फ एक ही है, छोटे मेंढक ने कहा। चिंता मत करो, मैं जाऊंगा और उसे बाहर निकाल दूंगा, मार्गी ने कहा। छोटे मेंढक ने कहा, लेकिन बड़े भाई, आप ऐसा नहीं कर सकते। वह बहुत बड़ा है। बकवास! चाहे वह कितना भी बड़ा क्यों न हो, मैं अपने आप को उससे भी बड़ा बना सकता हूं। मैं बहुत सी हवा निगल सकता हूं। फिर उसने अपने आप को हवा से फुला लिया। उसने बहुत सारी हवा निगल ली। जल्द ही उसका आकार दोगुना हो गया। फिर अपनी सांस रोककर उसने छोटे मेंढक से पूछा, क्या वह विशाल जानवर इतना ही बड़ा है? ओह हाँ, वह बहुत बहुत बड़ा है। वह पर्वत के समान विशाल है। यह सब सुनकर मार्गी ने फिर से हवा निगल ली। यदि आप अपने आप को बहुत बड़ा बनाने की कोशिश करेंगे तो आप फट सकते हैं, छोटे मेंढक ने कहा।
लेकिन मार्गी ने उनकी एक न सुनी। उसने अधिक हवा निगल ली। वह बड़ा दिख रहा था। तभी एक जोर की आवाज हुई। मार्गी का पतन हो गया और उसकी मृत्यु हो गई। तेज आवाज सुनकर सभी मेंढक मार्गी के पास इकट्ठा हो गए। उन सभी को उसके लिए खेद महसूस हुआ। एक मेंढक ने अपना सिर हिलाया और कहा, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। कोई भी अपने शरीर को बढ़ा नहीं सकता। कहानी से सीख। शारीरिक शक्ति मस्तिष्क की शक्ति से अधिक नहीं हो सकती।
कहानी का नाम गर्वित गुलाब। एक बार की बात है, एक रेगिस्तान में कैक्टस के दो पौधे थे। कुछ दिनों के बाद उनके बीच एक सुंदर छोटा सा गुलाब का पौधा उगाया। दोनों कैक्टस बहुत खुश थे और उन्होंने गुलाब के पौधे की अच्छी देखभाल की। उन्होंने गुलाब के पौधे को नियमित रूप से पानी दिया और उसे गर्मियों में जीवित रहने में मदद की। जल्द ही कुछ दिन बाद उसमें से एक सुंदर लाल गुलाब की कली निकली। दोनों कैक्टस बहुत खुश हुए और जल्द ही गुलाब की कली एक सुंदर गुलाब में बदल गई। इसमें सुस्वादु लाल रंग और जीवन से भरी पंखुड़ियाँ थीं। गुलाब अपनी शक्ल सूरत को लेकर बहुत घमंडी हो गई थी। गुलाब कैक्टस की बदसूरत उपस्थिति का मजाक उड़ाती था, जबकि कैक्टस चुप रहता था और गुलाब को पानी देना बंद कर दिया। ग्रीष्म ऋतु के आगमन पर रेगिस्तान शुष्क हो गया और पौधों के लिए पानी नहीं बचा। पानी के अभाव में गुलाब अपनी सुंदरता खोने लगा। रोज को अपने गलत कामों के लिए शर्मिंदगी महसूस हुई और उसने कैक्टस से थोड़ा पानी मांगा। कैक्टस उसकी मदद करने के लिए तैयार हो गया और पूरी गर्मियों में एक दोस्त की तरह गुलाब को पानी देता रहा। जल्द ही गुलाब ने अपनी सुंदरता पुनः प्राप्त कर ली। उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था। उसने दोनों कैक्टस को धन्यवाद दिया। कहानी से सीख। हमें कभी भी किसी को उसके दिखने के तरीके से नहीं आंकना चाहिए। हर किसी में एक अनोखा गुण होता है और हमें किसी को भी छोटा नहीं समझना चाहिए। कहानी का नाम बदसूरत ऊंट। एक बार एक ऊंट रहता था जिसे दूसरे जानवरों और पक्षियों की शक्ल सूरत पर मजाकिया टिप्पणियां करने की बुरी आदत थी। उसने उनमें से किसी के बारे में कभी भी अच्छा शब्द नहीं बोला। उसने गाय से कहा, जरा अपने आप को देखो, तुम कितने बदसूरत दिखने वाले जानवर हो। जब मैं तुम्हारी हड्डियों को देखता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि वे किसी भी क्षण तुम्हारी त्वचा को फाड़ देंगी। उसने भैंस से कहा, तुमने निश्चित रूप से विधाता को नाराज किया होगा, इसलिए उसने तुम्हारे पूरे शरीर को कोयले के काले रंग से रंग दिया है। तुम्हारे टेढ़े सींग तुम्हें बदसूरत बनाते हैं।
उसने हाथी से कहा, तुम सभी जानवरों के बीच एक कार्टून हो। विधाता ने आपको अपने किसी विनोदी मूड में बनाया होगा। आपके शरीर के सभी अंग अनुपात से बाहर हैं। आपके विशाल शरीर पर एक छोटी सी पूंछ अंकित है। तुम्हारी आंखें बहुत छोटी और कान बहुत बड़े हैं। बेहतर होगा कि मैं आपके धड़, पैर और आपके शरीर के अन्य हिस्सों के बारे में कुछ न कहूं। तोते से उसने कहा, निर्माता ने तुम्हारी लाल चोंच जैसी हुक के माध्यम से अपनी हास्य बुद्धि का परिचय दिया है। इस तरह ऊंट हमेशा सभी का उपहास और उपहास करता था। एक बार ऊंट को एक लोमड़ी से मिलने का मौका मिला जो बहुत बोलने वाली और मुंहफट थी। लोमड़ी ने उससे कहा, हे ऊंट, दूसरों पर टिप्पणी करने की अपनी गंदी आदत छोड़े। बस अपने आप को देखने के लिए कुछ समय निकालें। आपका लंबा चेहरा, पत्थर जैसी आंखें, पीले और गंदे दांत, टेढ़ी लकड़ी जैसी टांगे और पीठ पर बदसूरत कुबड़ है। तुम सभी जानवरों में सबसे कुरूप हो। अन्य जानवरों में एक या दो दोष होते हैं, लेकिन आप उन सभी से अधिक हैं और उन्हें मात देते हैं। ऊंट ने शर्म से अपना सिर झुका लिया और चुपचाप चला गया। कहानी से सीख। दूसरों का सम्मान करें और आपका भी सम्मान किया जाएगा।